नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है Success Educator के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टेम्पल्स इन हिमाचल प्रदेश और ये है हमारा लेक्चर नंबर नाइन। हम कर रहे हैं कवर himachal pradesh darpan को। अगर जो भी आप इस वीडियो को कम्प्लीटली देखते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन जो है इस टॉपिक में से नहीं छूटेगा। और ये टॉपिक जो है आपको मालूम होगा, अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर दिए हैं तो वहाँ पे जो है टेम्पल्स के बारे में, मंदिर के बारे में हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है, राइट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो है हमने एक पीडीएफ कोर्स जो है लॉन्च किया है, जिसमें आपको जो है कंप्लीट MCQs जो है टॉपिक वाइज मिलेंगे and also you will get a PDF जिसमें आपका पूरा सिलेबस जो है उसका जो है थ्योरी पार्ट रहेगा, ठीक है। तो वो जो है प्लस आपके mcq सेट जो भी आपके एडवांस टॉपिक रहते हैं, जैसे कि C S, C plus plus, C language, H T M L, C S S और आपका जो एम एस ऑफिस में तीनों पार्ट जो है, चार पार्ट जो है इंपॉर्टेंट मेन, उनके सभी जो है यहाँ पे MCQs आपको देखने को मिलेंगे, प्लस आपके नेटवर्किंग के एंड प्लस DBMS, ठीक है। तो ये जो है अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो आप जो है दिए गए व्हाट्सएप नंबर के पे जो है मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको जो है पीडीएफ प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे chamba को। तो chamba के इंपॉर्टेंट टेम्पल्स के नाम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। पहला टेम्पल जो है मणि महेश टेम्पल। तो मणि महेश टेम्पल जो है ये कहाँ पे है? तो ये chamba में है सबसे पहले। और chamba में कहाँ पे है? तो ये भरमौर वाले रीजन में है, ठीक है। मणि महेश टेम्पल आपका भरमौर है, वहाँ पे आपको लोकेटेड देखने को मिलेगा। ये किस राजा ने जो है बनाया है? तो मेरुवर्मन, मेरुवर्मन के द्वारा जो है इसका निर्माण किया गया। अब हम जो कुछ इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं उनके जो निर्माता हैं जिन्होंने उसको बनाया था, जो राजा थे, उनका नाम डिस्कस करेंगे और लोकेशन जो जो पूछी जाती है। अब दोस्तों शक्ति देवी टेम्पल के बारे में पिछले एग्जामिनेशन में भी पूछा गया, तो ये कहाँ पे है? छतराड़ी में है, chamba के छतराड़ी में है। ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, छतराड़ी में जो है ये आप, आपका शक्ति देवी टेम्पल है, राइट। इसका निर्माण भी जो है यहाँ पे मेरू वर्मन के द्वारा ही करवाया गया था, ये भी आपको याद रखना है, right. Next is Lakshana Devi. Lakshana Devi मंदिर भी आपका chamba में है और ये भी आपका भरमौर वाले रीजन में पड़ता है, ठीक है। भरमौर वाले रीजन में जो है आपका लक्षणा लक्षणा देवी मंदिर है। तो ये महिषासुर मर्दिनी जो है दुर्गा देवी, उनको जो है ये मंदिर जो है यहाँ पे समर्पित किया गया है, राइट। इस मंदिर को भी मेरू वर्मन ने ही बनवाया था, इस मंदिर को भी यहाँ पे मेरू वर्मन ने बनवाया था, ठीक है। इनके एक शिल्पी हुआ करते थे, शिल्पकार जो थे उनका नाम था गुग्गा, तो ये आप या, याद रख सकते हो, वो जो है मंदिर का निर्माण करते थे। गणेश टेम्पल ये भी कहाँ पे है? ये भी आपका भरमौर में पड़ता है, राइट। नेक्स्ट इज, ये मंदिर भी आप याद रख सकते हो, मेरुवर्मन ने ही जो है इसको बनाया था। नरसिंह देव जो है ये भी आपका भरमौर में है। मैक्सिमम टेम्पल आपको जो है भरमौर वाले रीजन में देखने को मिलेंगे, राइट। याद रखिएगा नरसिंह जो है मंदिर कहाँ पे है, ये भी आपका भरमौर में है, यानी कि चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। इसको बनाया था रेखा देवी ने, त्रिभुवन रेखा देवी जो थी उन्होंने बनवाया था, जो कि आपका जो युगांकर वर्मन थी उनकी पत्नी थी, ठीक। नेक्स्ट इज हरिराय मंदिर। हरिराय मंदिर भी एग्जामिनेशन में पूछा गया है, तो यहाँ पे मैं स्टार लगा देता हूँ। मणिमहेश मंदिर, शक्ति देवी मंदिर, लक्ष्मणा देवी मंदिर एंड जो है आपका हरिराय मंदिर, ये भी इम्पॉर्टेंट है। हरिराय मंदिर जो है यहाँ पे ये भी आपको चंबा शहर में देखने को मिलेगा, मेनली जो चंबा सिटी है वहाँ पे जो है लोकेशन पे आपको देखने को मिलेगा। एंड ये मंदिर जो है किसने बनाया था, इसकी स्थापना किसने करवाई, तो लक्ष्मण वर्मन ने। लक्ष्मण वर्मन ने जो है इसकी स्थापना करवाई थी, राइट। नेक्स्ट इज लक्ष्मी नारायण टेम्पल। तो लक्ष्मी नारायण टेम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि लक्ष्मी नारायण जो टेम्पल है ये साहिल बर्मन के द्वारा बनवाया गया था और काफ़ी जो है जो फेमस राजा थे वो चंबा के थे, साहिल वर्मन, नाम याद रखिएगा, लक्ष्मी नारायण मंदिर, राइट। और इसको छह मंदिरों का समूह माना जाता है, ये भी आप याद रखते हो। कामेश्वर टेम, महादेव टेम्पल, कामेश्वर महादेव टेम्पल जो है ये भी साहिल वर्मन के द्वारा बनाया गया था और ये भी आपका कहाँ पे है, चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। देखिए कुछ टेम्पल्स की लोकेशन पूछी जाती है, जैसे कि इसकी छतराड़ी में है, तो मणिमहेश टेम्पल भरमौर में है, तो मैक्सिमम आपके भरमौर में देखने को मिलेंगे। हरिराय जो है ये चंबा शहर में ही है। इसी तरह लक्ष्मी नारायण भी आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। कामेश्वर महादेव टेम्पल, दोनों टेम्पल जो है ये साहिल वर्मन के द्वारा बनाए गए। नेक्स्ट है आपका गौरी शंकर टेम्पल। तो जो गौरी शंकर टेम्पल है ये युगांकर वर्मन जो थे, युगांकर वर्मन के द्वारा जो है यहाँ पे इसको बनाया गया था, राइट। लेकिन आपको ये याद रखना है कहाँ पे है, ये पूछा जाता है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हडिम्बा टेम्पल। अब देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाएगा क्योंकि हडिम्बा टेम्पल जो है आपका kullu के मनाली में भी है, लेकिन दो अलग अलग टेम्पल है, वहाँ पे ऑप्शन पे डिपेंड करेगा। अगर चंबा ऑप्शन में है और मनाली वहाँ पे नहीं है देन आप जो है इसको टिक कर सकते हैं। लेकिन मैक्सिमम हडिम्बा टेम्पल के टाइम पे जो है अगर आपको क्वेश्चन आएगा तो kullu ऑप्शन में ज़रूर होगा। हडिम्बा टेम्पल की अगर हम बात करें तो ये भी आपका चंबा में जो है आपका स्थित है, ठीक है। चंबा में कहाँ पे, मेहला में, मेहला जो है नामक स्थान पे जो है यहाँ पे ये आपको देखने को मिलेगा, राइट। नेक्स्ट इज, ये आपको पता होगा फेमस है चौरासी मंदिर जो है जिस किसको बोला जाता है वो ये भी आपके कहाँ पे है, भरमौर में है, भरमौर है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट होता है और ये तो आप लोगों को याद ही होगा, राइट। नेक्स्ट इज राधा कृष्ण मंदिर। राधा कृष्ण टेम्पल जो है ये भी आपका chamba में है और ये जो है आपका 1825 में जो है यहाँ पे इसका निर्माण करवाया गया था। इसकी डेट आप या, याद रख सकते हो, राइट। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के बारे में। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के इंपॉर्टेंट टेम्पल्स, सबसे पहला है ज्वालामुखी टेम्पल। तो ज्वालामुखी जो है मंदिर, इससे रिलेटेड कुछ बातें पूछी जाती हैं, राइट। ये वही मंदिर है दोस्तों जहाँ पे जो है अकबर ने जो है सोने का जो है अपना एक छत्र चढ़ाया था, राइट, जिसने अपना बाद में क्या है काला पड़ गया था, रंग बदल दिया था, राइट। एक जो राजा थे जिसका नाम था महाराजा रणजीत सिंह, इन्होंने 1813 में जो है यहाँ पे स्वर्ण जल का गुंबद बनवाया था, राइट। ये भी आप यार याद रख सकते हो। यहाँ पे कहा जाता है कि सती की जो है यहाँ पे जीभ गिरी थी, राइट। तो इससे रिलेटेड कुछ ये सब बातें आप यहाँ पे याद रख सकते हो। नेक्स्ट इज ब्रजेश्वरी देवी। ब्रजेश्वरी देवी की अगर हम बात करें तो ये भी कांगड़ा में है, कांगड़ा शहर में है। ये वही टेम्पल दोस्तों जिसको जो है महमूद गजनवी ने तोड़ा था, तो याद रख रखिएगा महमूद, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, महमूद गजनवी ने किस मंदिर को तोड़ा था, तो ये था ब्रजेश्वरी देवी टेम्पल, ठीक है ना। तो <clears throat> इसके बाद जो है इसको निर्माण पुनर्निर्माण करवाया गया, लेकिन फिर 1905 में जब यहाँ पे भूकंप आया था, अर्थक्वेक आया था, तो ये फिर से जो है डैमेज हो गया था। तो याद रखिए अर्थक्वेक के कारण कौन सा टेम्पल डैमेज हुआ था, तो Brijeshwari temple. Next is Masroor rock cut temple, काफ़ी इंपॉर्टेंट टेम्पल है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। मसरूर रॉक कट टेम्पल जो है ये आपको कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा, राइट। इस मंदिर जो है इसको किस शैली में बनाया गया है, तो ये नागर शैली में बनाया गया था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, नागर शैली, ठीक है, नागर स्क्रिप्ट में जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ये आप याद रख सकते हो, ठीक। इसको बनवाया किसने था, इससे रिलेटेड भी आप राजा का नाम या, याद रख सकते हो, ललित ललितादित्य, ठीक है, ललितादित्य जो है राजा के द्वारा जो है इनको बनाया गया था, राइट। और ये राजा कहाँ से थे, बेसिकली आपके जो कश्मीर वाला रीजन है वहाँ से जो है ये राजा थे, इन्होंने जो है इस मंदिर को बनाया था, राइट। एंड अगर हम बात करें मसरूर रॉक का टेम्पल की, तो ये किसको किससे रिलेटेड है, तो शिव शिव भगवान से जो है ये रिलेटेड है। और ये जो है आप यहाँ पे आ, देख सकते हैं। इसमें क्या क्या है दोस्तों, आपके जो राम लक्ष्मण है, राम लक्ष्मण सीता है, इनसे रिलेटेड जो है आपको यहाँ पे मूर्तियाँ भी देखने को मिल जाएंगी अगर आप जाएंगे तो, राइट। इन मंदिरों को जो है देखिए दोस्तों बोला जाता है पंद्रह मंदिरों का समूह है। कितने मंदिरों का समूह है, पंद्रह मंदिरों का समूह है, ये भी आप याद रख सकते हो। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग एक और आपको यहाँ पे याद रखनी है, इसको हिमाचल प्रदेश का क्या कहा जाता है, अजंता कहा जाता है, अजंता ऑफ Himachal Pradesh, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट इज बैजनाथ टेम्पल। तो बैजनाथ टेम्पल कहाँ पे है? बैजनाथ में स्थित है और ये टेम्पल भी आपका भगवान शिव को जो है समर्पित है। इस टेम्पल को कौन सी शैली में बनाया गया है? तो याद रखिए शिखर शैली में ये टेम्पल बनाया गया है, ठीक है। ये कौन सा था? ये नगर में था, नगर शैली का जो है आपका मसरूर टेम्पल, और ये जो है यहाँ पे आपका ये नागर का था और ये शिखर शैली में बनाया गया, राइट। तो ये आप यहाँ पे याद रख सकते हो, ठीक है। इसका निर्माण का अगर आपको पूछा जाएगा तो ये 1204 में जो है इसका निर्माण करवाया गया, ठीक है। दो जो है यहाँ पे व्यापारी थे जिनका नाम था मयूक और आहुक, मयूक और आहुक नाम के। तो कई बार आपको एग्जामिनर पूछ सकता है कि मयूक और आहुक दो नाम के व्यापारियों ने किस मंदिर का निर्माण करवाया था, तो वही बैजनाथ मंदिर था, राइट, ठीक है। नेक्स्ट इज भागसुनाग टेम्पल। तो भागसुनाग टेम्पल ठीक आपको धर्मशाला के ऊपर देखने को मिल जाएगा। तो इसका निर्माण जो है धर्मचंद ने करवाया था, धर्मचंद ने। ये भी कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। बृजराज बिहारी टेम्पल आपको नूरपुर में देखने को मिलेगा, ठीक है। किससे रिलेटेड है? जो कृष्ण जो है, भगवान कृष्ण, उनसे रिलेटेड जो है आपको ये देखने को मिलेगा, राइट। और इसका निर्माण का क्वेश्चन पूछा जाता है तो राजा बासु के द्वारा जो है इसका निर्माण करवाया गया था, राजा बासु, राइट। तो ये सब चीज़ें यहाँ, यहाँ पे आपको याद रखनी है। Next is Lakshmi Narayan temple. अब देखिए लक्ष्मी नारायण टेम्पल आपको सिरमौर में भी देखने को मिल जाएगा, chamba में भी और कांगड़ा में भी, लेकिन इंपॉर्टेंट सबसे जो है आपका chamba वाला है क्योंकि साहिल वर्मन ने उसको बनाया था, राइट। लक्ष्मी नारायण टेम्पल की बात करें तो ये आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा और इसको बनवाया था संसार चंद ने, संसार चंद ने बनाया था कहाँ पे? आलमपुर वाले रीजन में, राइट। नेक्स्ट चलते हैं mandi डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट टेम्पल्स जो हैं तीन चार आपको याद रखने हैं। सबसे important, very important, that is your Bhutnath temple, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, ये जो है आपका काफ़ी बार ये पूछा जाता है, भूतनाथ मंदिर जो है यहाँ पे, ये बेसिकली mandi शहर में भी आपको देखने को मिलेगा। इसका निर्माण की जो है तिथि आपको याद रखनी है, डेट आपको याद रखनी है, 1526 में जो है इसका निर्माण किया गया था। किसके द्वारा? अजबर सेन, अजबर सेन के द्वारा जो है इसका निर्माण किया गया था, right. Next is Shyama Kali temple. Shyama Kali temple भी आपको जो है mandi में देखने को मिल जाएगा और इसका निर्माण जो है श्याम सेन ने करवाया था, राजा श्याम सेन ने श्यामा काली टेम्पल, श्याम से श्यामा काली, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हो। Prashar temple very important. Prashar temple जो है यहाँ पे, ये भी आपको पता होगा mandi में है। इस मंदिर का निर्माण की अगर हम बात करें दोस्तों 1346 में इसको बनाया गया, किसके द्वारा? That is Ban Sen, बाण सेन के द्वारा, राइट। मागरू महादेव टेम्पल इंपॉर्टेंट है। मगरू महादेव टेम्पल जो है ये कहाँ पे है? ये आपका mandi में है। इससे रिलेटेड कुछ बात आपको याद नहीं रखनी है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। माधोराय टेम्पल इंपॉर्टेंट है। माधोराय टेम्पल जो है mandi के बेसिकली आपको ये चार टेम्पल के नाम यहाँ पे याद रख, रखने हैं, इंपॉर्टेंट है। माधोराय टेम्पल की अगर हम बात करें तो ये mandi में है और सूरज सेन जो है राजा, उनके द्वारा जो है यहाँ पे इसको बनाया गया था, सूरज सेन के द्वारा, राइट। तो इतनी सी बातें जो है यहाँ पे आपको इनसे रिलेटेड याद रखनी है mandi टेम्पल से। आगे बढ़ेंगे, kullu की बात करेंगे तो ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। बिजली महादेव कहाँ पे है? तो बिजली महादेव कहाँ पे है? ये kullu में है। ये आपको इससे रिलेटेड बात याद रखनी है, राइट। और ये किस नदी के किनारे है, अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप बता सकते हो कि ये ब्यास रिवर के किनारे है, राइट। और ये आपके जो है किससे रिलेटेड है? शिव जी भगवान से ही रिलेटेड हैं। और कहा जाता है कि यहाँ पे जो है बिजली गिरती है, यहाँ पे जो शिवलिंग है हर वर्ष जो है यहाँ पे बिजली गिरती है, राइट। हडिम्बा देवी टेम्पल आ गया ना इंपॉर्टेंट। हडिम्बा देवी टेम्पल आपको पता है कहाँ पे है? मेनली मनाली में है, राइट। मनाली में जो है यहाँ पे आ, ये आपको देखने को मिलेगा डूंगरी के जंगलों में। यहाँ पे आप, या फिर आपको डूंगरी लोकेशन पूछी जा सकती है, तो डूंगरी भी या फिर मनाली पूछा जाएगा। तो डूंगरी आएगा तो आपको बताना है कि डूंगरी के जो बेसिकली जंगल है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, राइट। तो ये हडिम्बा देवी को समर्पित है जो कि भीम की पत्नी थी, राइट। और इस मंदिर का निर्माण से रिलेटेड अगर आपको पूछ लिया जाए तो आपको आप बता सकते हैं कि 1533 में, 1533 में जो है इस मंदिर का निर्माण करवाया गया। किसके द्वारा? राजा बहादुर सिंह के द्वारा। राजा बहादुर सिंह, याद रखिएगा नाम, बहादुर सिंह के द्वारा जो है यहाँ पे ये मंदिर का निर्माण करवाया गया। अब डुंगरी के जंगलों में है दोस्तों, इसलिए जो है यहाँ पे डुंगरी मेला भी बनाया जाता है, याद रखिएगा। डुंगरी मेला जो है यहाँ पे हडिम्बा देवी यहाँ पे मनाया जाता है। Next is Bajora temple. Bajora जो है यहाँ पे आपको kullu में देखने को मिलेगा, राइट। kullu के बजोरा में जो है ये स्थित है। ये बजोरा टेम्पल कहाँ पे होगा? बेसिकली बजोरा में ही होगा, राइट। तो लोकेशन आप या, याद रख सकते हो। और ये टेम्पल भी आपका शिव से रिलेटेड है। Next is Jamlu temple. Jamlu temple जो है ये भी आपका kullu में है, राइट। kullu में कहाँ पे है तो अगर पूछा जाए तो ये बेसिकली मलाना वाला जो रीजन है वहाँ पे जो है जामलू मंदिर आपको देखने को मिलेगा। कहा जाता है कि जमदग्नि जो ऋषि हैं उनसे समर्पित है, उनको समर्पित है ये, राइट। तो इनको जामलू देवता भी बोला जाता था। तो ये जो टेम्पल यहाँ पे है। मनु टेम्पल, मनु टेम्पल भी आपका जो है kullu डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। और kullu के कहाँ पे? शानसर, जो शानसर वाला रीजन है kullu में, वहाँ पे जो है ये मनु मंदिर आपको देखने को मिलेगा, right. Next is Raghunath temple. Raghunath temple कहाँ पे है? ये आपका बेसिकली जो सुल्तानपुर है, राइट, और वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और इसको किसने बनाया था? जगत सिंह ने, Right. Next important Ramchandra temple, यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको, आपको रघुनाथ का जो है ये याद रखना है, जामलू का याद रखना है, और ये दोनों ऊपर के, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट रामचंद्र टेम्पल बुक में है तो इसलिए जो है हम इनको भी नेक्स्ट जो है ये इनको भी हम डिस्कस कर लेंगे। तो रामचंद्र मंदिर जो है ये कहाँ पे है? मणिकरण में आपको देखने को मिलेगा। मणिकरण में, मणिकरण में आपको पता है कि हॉट वाटर स्प्रिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगे वहाँ पे, और एक गुरुद्वारा भी जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। तो रघुनाथ टेम्पल जो है जैसा कि मैंने पीछे बताया, तो ये आप याद रख सकते हो ये कहाँ पे है, सुल्तानपुर में, राइट। कपिल, कपिल मुनि, कपिल मुनि जो है टेम्पल, ये भी जो है kullu डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, और ये जो है इसका निर्माण राजा मान सिंह के द्वारा करवाया गया था। बेसिकली आपको लोकेशन पूछी जाएगी तो वो आपको ज़रूर याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे शिमला डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तो शिमला, शिमला डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है तारा देवी टेम्पल। तो तारा देवी टेम्पल जो है यहाँ पे, ये आपको शिमला डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल जाएगा। तो इससे रिलेटेड आपको ये याद रख सकते हो कि किसने इसका निर्माण करवाया था, तो राजा बलवीर सेन जो है इनका जो है यहाँ पे इन्होंने निर्माण करवाया है, right. Next is Bhimakali important है, भीमाकाली इंपॉर्टेंट टेम्पल है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन में पूछा जाता है, राइट। भीमाकाली जो है आपका कहाँ पे है? शिमला में है। शिमला में कहाँ पे है? तो सराहन वाला जो रीजन है वहाँ पे जो है यह टेम्पल आपको देखने को मिलेगा। कहाँ पे है? सराहन में, शिमला के सराहन में, राइट। देखिए सराहन को जो है ना पुराने समय में अगर हम बात करें प्राचीन टाइम में, तो वहाँ पे जो है इसको शोणितपुर के नाम से जाना जाता था। तो ये भी एग्जामिनर डाल सकता है कि शोणितपुर में कहाँ पे है, शोणितपुर, राइट। तो शोणितपुर भी आ सकता है, बेसिकली आपको सराहन ही आएगा क्योंकि मॉडर्न समय में जो है यहाँ पे इसका नाम सराहन ही है। हाटकोटी वेरी इंपॉर्टेंट, हाटकोटी मंदिर कहाँ पे है? हाटकोटी मंदिर हमारा शिमला में है। कहाँ पे? रोहड़ू तहसील के हाटकोटी में, ठीक है। तो रोहड़ू तहसील में बेसिकली ये पड़ता है, रोहड़ू का जो हाटकोटी वाला रीजन है वहाँ पे ही आपको ये देखने को मिल जाएगा, राइट। तो ये बस आपको यहाँ से इतना ही याद रखना है। नेक्स्ट इज झाकू मंदिर, आपको पता होगा झाकू मेन शिमला में ही है आपका, और किससे रिलेटेड है? हनुमान जी से रिलेटेड है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हनुमान जी से जो है यहाँ पे जाखू मंदिर रिलेट करता है, ठीक है। जाखू पहाड़ी है, वहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा। और ये बेसिकली 108 फीट ऊंची जो है आपको हनुमान की जी की जो है यहाँ पे मूर्ति देखने को मिल जाएगी, स्टैचू देखने को मिल जाएगा। Next is Kamna Devi temple. Kamna Devi temple जो है ये भी आपका कहाँ पे है? शिमला में है, राइट। तो प्रोस्पेक्टस हिल है जो आपका, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा।
शिमला का जो प्रोस्पेक्टस हिल है वहाँ पे कामला देवी टेम्पल आपको देखने को मिलेगा। Next is Kalibari temple. Kalibari temple भी जो शिमला में है और ये जो है श्यामला देवी जो माता है उनसे रिलेटेड है, याद रखिएगा, ठीक है। जिनको आप काली माता भी बोलते हो, वहाँ पे जो है ये श्यामला देवी देवी से रिलेटेड है। और देखिए दोस्तों, जो श्यामला देवी है इनके नाम पे ही शिमला डिस्ट्रिक्ट का जो है नाम रखा गया है, तो ये भी आप याद रख सकते हो। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है सूर्य टेम्पल। तो सूर्य मंदिर जो है ये कहाँ पे है? शिमला के नीरथ में है, ठीक है। तो शिमला के जो है नीरथ में जो है आपको ये देखने को मिलेगा। लोकेशन जरूर याद रखिएगा, एग्जामिनर पूछता है, राइट। तो ये मंदिर जो है सूर्य देव को समर्पित है बेसिकली, और हिमाचल प्रदेश का सूर्य मंदिर भी कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि हिमाचल प्रदेश का सूर्य मंदिर कहाँ पे है, तो ये नीरथ में है, शिमला में, राइट। आगे मूव ऑन करते हैं, सिरमौर पे चलेंगे। सिरमौर की बात करें तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है गायत्री टेम्पल। गायत्री टेम्पल कहाँ पे है? रेणुका में है। सिरमौर के जो रेणुका है वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो है आपका जगन्नाथ टेम्पल कहाँ पे है? तो जगन्नाथ टेम्पल जो है ये भी सिरमौर में है सबसे पहले, राइट। और इसका निर्माण बेसिकली 1681 में करवाया गया था। किसके द्वारा? राजा बुद्ध प्रकाश के द्वारा। राजा बुद्ध प्रकाश के द्वारा जो है यहाँ पे इसका निर्माण करवाया गया, राइट। लेकिन बेसिकली अगर H P triple S B examination की बात करें तो उसमें काफ़ी आपको ज़्यादातर लोकेशन पूछा जाता है कि कहाँ पे है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है त्रिलोकपुर टेम्पल। तो त्रिलोकपुर टेम्पल जो है यहाँ पे ये भी आपका सिरमौर में देखने को मिलेगा। कहाँ पे? त्रिलोकपुर में, ठीक है। त्रिलोकपुर में जो है यहाँ पे ये आपको देखने को मिलेगा। इस मंदिर की निर्माण की डेट आपको जरूर याद रखनी है, 1573 में, 1573 में जो है दीप प्रकाश के द्वारा जो है यहाँ पे इसको बनवाया गया था, राइट। याद रखिएगा नाम दोनों, ठीक है। तो ये मंदिर बेसिकली जो आपकी बाला सुंदरी है, माता बाला सुंदरी, उनसे जो है रिलेटेड है। और राइट, इस ये भी आप लिख सकते हो बाला सुंदरी, ठीक है, जो माता बाला सुंदरी है उनसे रिलेटेड जो है ये टेम्पल है। नेक्स्ट इज शिरगुल मंदिर। शिरगुल मंदिर जो है बेसिकली आपका जो सिरमौर का चूड़धार वाला पार्ट है, तो ये कहाँ पे है? चूड़धार वाले पार्ट में जो है ये लोकेटेड है। बस आपको नाम याद रखना है, शिरगुल मंदिर सिरमौर में पड़ता है, राइट। देई साहिब मंदिर, देई साहिब जो है यहाँ पे ये कहाँ पे है? ये आपका पोंटा में है दोस्तों। कहाँ पे? पोंटा साहिब में। तो पोंटा में जो है ये आपको देखने को मिलेगा और इसका निर्माण 1889 में करवाया गया था, राइट, शमशेर प्रकाश के द्वारा, राजा शमशेर प्रकाश, तो ये थोड़े एक्स्ट्रा फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ, ये भी आप याद रख सकते हो, लेकिन HPSSSB के एग्जामिनेशन में मैं बार बार बोलता हूँ कि प्लेस ज़्यादातर पूछा जाता है, लेकिन कुछ ऐसे मंदिर हैं उनसे रिलेटेड आपको राजा किसने बनवाया था वो भी आपको पूछा जा सकता है, राइट। कटासन मंदिर इंपॉर्टेंट है। कटासन मंदिर जो है यहाँ पे जगत प्रकाश के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था, कहाँ पे? सिरमौर में। तो जगत प्रकाश। लक्ष्मी नारायण, अब मैंने आपको बताया था ना कि तीन जगह पे हैं, एक तो आपका सिरमौर में है, एक आपका chamba में पड़ता है और एक कहाँ पे, hamirpur वाले रीजन में, राइट। सो ये लक्ष्मी नारायण टेम्पल जो है यहाँ पे, ये भी आपका सिरमौर में आपको देखने को मिल जाएगा, राइट। सिरमौर में कहाँ पे? जो नाहन में है, सिरमौर के नाहन में जो है ये आपको देखने को मिलेगा। और इसका निर्माण जो है 1708 में भूप प्रकाश के द्वारा करवाया गया था, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, रामकुंड टेम्पल। तो रामकुंडी टेम्पल जो है ये ये भी आपका कहाँ पे है? नाहन में है, राइट। तो जो सिरमौर के जो आपको याद रखने हैं, एक तो गायत्री, एक जगन्नाथ, ये त्रिलोकपुर तो आपको भूलना ही नहीं है, ठीक है, और कटासन भी आपको नहीं भूलना है। तो ये जो तीन जो है ये आपको हमेशा याद रखने हैं, एग्जामिनर पूछता है। hamirpur की बात करें, गौरी शंकर मंदिर, ठीक है, गौरी शंकर मंदिर जो है सुजानपुर टिहरा में है, ये सुजानपुर टिहरा में, राइट। तो इसको जो है संसार चंद ने बनवाया था 1793 में, 1793 में संसार चंद के द्वारा, राइट। नेक्स्ट मुरली मनोहर मंदिर, मुरली मनोहर मंदिर जो है यहाँ पे, ये भी आपका कहाँ पे है? सुजानपुर टिहरा में है, राइट। तो इसका निर्माण भी जो है 1790 में करवाया गया, किसके द्वारा? संसार चंद के द्वारा, राइट। गसोता टेम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर पूछता है गसोता टेम्पल कहाँ पे है, ये hamirpur में स्थित है, इसका सिर्फ लोकेशन ही पूछता है, ठीक है, तो hamirpur में ही स्थित है, याद रखिएगा गसोता टेम्पल। नर्मदेश्वर टेम्पल, नर्मदेश्वर मंदिर जो है ये सुजानपुर टिहरा में है। तो सुजानपुर में जो है आपको काफ़ी मंदिर देखने को मिल जाएंगे। नर्मदेश्वर मंदिर कहाँ पे? hamirpur के सुजानपुर में, राइट। इसको भी जो है किसने बनाया? राजा संसार चंद ने, राइट। नेक्स्ट चलते हैं बाबा बालकनाथ, यहाँ पे आप गए भी होंगे, काफ़ी फेमस है, राइट। बाबा बालकनाथ जो है यहाँ पे कहाँ पे है? दियोट सिद्ध में, ये लोकेशन पूछी जाती है, दियोट सिद्ध में, राइट। hamirpur के कहाँ पे? दियोट सिद्ध में ये लोकेटेड है। Okay, so next move on करते हैं चामुंडा मंदिर। तो चामुंडा मंदिर जो है आपको एक तो kangra डिस्ट्रिक्ट में भी देखने को मिल जाएगा, वो मैं बताना भूल गया आपको। तो चामुंडा मंदिर जो है यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा hamirpur में, राइट। hamirpur में कहाँ पे? सुजानपुर टिहरा में ही। तो मैक्सिमम मंदिर जो है सुजानपुर में देखने को मिल जाएंगे आपको, राइट। और इसका जो है अगर हम बात करें निर्माण किसने करवाया था, तो घमंड चंद ने, घमंड चंद ने जो है इसका निर्माण करवाया था 1761 में। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे bilaspur की। bilaspur में जो इम्पोर्टेंट टेम्पल है वो है आपका ये नैना देवी टेम्पल। तो नैना देवी टेम्पल जो है यहाँ पे bilaspur में स्थित है। ये किसने बनवाया था ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखिएगा बीरचंद ने, बीरचंद चंदेल के द्वारा जो है यहाँ पे इसका निर्माण करवाया गया था, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इज गोपाल जी। तो गोपाल जी जो है यहाँ पे ये भी कहाँ पे है, bilaspur में स्थित है, राइट। इसको जो है यहाँ पे 1938 में राजा कौन, आनंद चंद, राजा आनंद चंद के द्वारा जो है यहाँ पे इसको बनाया गया था। Next is Murli Manohar temple. Murli Manohar temple भी आपका bilaspur में है और इसका निर्माण जो है अभय संत ने जो है इन्होंने करवाया था। नेक्स्ट इज देवभाटी मंदिर। बेसिकली ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, नैना देवी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, right. And next is Dev Bhati temple. Dev Bhati temple जो है यहाँ पे uh, ये भी आपको bilaspur में देखने को मिलेगा और दीपचंद के द्वारा जो है यहाँ पे इसका निर्माण करवाया गया। नेक्स्ट इज una का जी चिंतपूर्णी मंदिर इंपॉर्टेंट है, याद भी होगा आपको, काफ़ी बार ये रिपीट होता है क्वेश्चन, राइट। तो कहा जाता है कि सती की जो है यहाँ पे चरण गिरे थे, तो इसलिए चिंतपूर्णी जो है ऐसा कहा गया, राइट। तो उसकी लोकेशन ही आपको याद रखनी है। बाबा बड़भाग सिंह भी एग्जामिनर पूछता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है। तो बाबा बाढ़ जो बड़भाग सिंह है, राइट, तो ये भी आपको याद रखना है, una में है। una में कहाँ पे इसकी लोकेशन पूछता है एग्जामिनर, तो una में मैडी में, ठीक है, una में एक जगह है मैडी, हिंदी में कैसे लिखते हैं मैडी ऐसे, तो मैडी में जो है यहाँ पे आपको बाबा बड़भाग सिंह देखने को मिल जाएगा, राइट। नेक्स्ट solan पे चलते हैं। solan का इंपॉर्टेंट शूलिनी मंदिर आपको पता होगा, इंपॉर्टेंट है, राइट। तो शूलिनी मंदिर के नाम पे, शूलिनी माता के नाम पे ही जो है solan का जो है नामकरण किया गया है, ये भी आपको पता होगा। जटोली टेम्पल एग्जामिनर ने पिछली बार पूछा गया है क्लर्क के एग्जामिनेशन में, तो ये भी आपको याद रखना है कहाँ पे है, solan में, राइट, solan के जटोली में। अब इसकी खास बात यह है दोस्तों, it is the highest temple in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का सबसे ऊंचा मंदिर पूछा जाता है तो it is the highest temple of Himachal Pradesh, तो इसलिए जो है जटोली मंदिर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट lahaul & spiti की बात करेंगे तो यहाँ पे टेम्पल कम आपको गोम्पा याद ज़्यादा देखने को मिलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट टेम्पल यहाँ का है त्रिलोकीनाथ, ये एग्जामिनर पूछता है। त्रिलोकपुर का कहाँ पे है, वो सिरमौर में है। त्रिलोकीनाथ कहाँ पे है, ये है आपका lahaul & spiti में, तब कंफ्यूजन हो जाता है। अब एग्जामिनर इसकी लोकेशन पूछता है तो उदयपुर जो है जो लाहौल स्पीति का उदयपुर वाला रीजन है वहाँ पे जो है ये टेम्पल लोकेटेड है, ठीक है। एंड ये जो है हिंदू बौद्ध जो है हिंदुज़म और बुद्धिज़्म वाले लोग जो हैं उन सभी के लिए जो है ये मंदिर पूजनीय बोला जाता है। नेक्स्ट इज मिरुकुला देवी इंपॉर्टेंट है, मिरुकुला देवी टेम्पल भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, राइट। लाहौल स्पीति के ये भी उदयपुर में देखने को मिलेगा, उदयपुर में, राइट। तो ये दोनों जो है उदयपुर में लोकेटेड है, राइट। तो इसका निर्माण बेसिकली अजय वर्मन के द्वारा करवाया गया था, अजय वर्मन, ये आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन याद रख सकते हो। गुरु घंटाल गोम्पा, अब गोम्पा जो है आपको दो जगह देखने को मिलेंगे, एक तो लाहौल स्पीति में, दूसरा जो है kinnaur में। गुरु घंटाल जो है ये कहाँ पे है, लाहौल के तुपचलिंग गांव में है ये, ठीक है। और इससे रिलेटेड आपको बस यही बात याद रखनी है, राइट। नेक्स्ट इज गेमूर गोम्पा। तो गेमूर गोम्पा भी जो है आपको लाहौल स्पीति में देखने को मिलेगा। ये बेसिकली केलोंग से जो है कुछ 18 किलोमीटर जो है आपको दूर देखने को मिलेगा। शमशूर जो है शांशूर गोम्पा, शांशूर गोम्पा जो है ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और लाहौल स्पीति में जो है ये आपको देखने को मिलेंगे। तो गोम्पा, शांशूर, गेमूर, गुरु घंटाल जो है ये तीनों जो है आपके लाहौल स्पीति में पड़ते हैं। तायुल गोम्पा, तो जो तायुल है, तायुल गोम्पा भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे कहा जाता है कि पद्म संभव की पाँच मीटर ऊंची जो है प्रतिमा आपको देखने को मिलेगी। तो ये पद्म संभव से रिलेटेड है, राइट। फाइव फीट ऊंची जो है यहाँ पे आपको मूर्ति देखने को मिलेगी। ताबो मठ, ताबो जो है, ताबो गोम्पा जो है ये भी आपका यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब इससे रिलेटेड जो है ये आपको बात याद रखनी है, इसका निर्माण जो है nine sorry nine nine six में ईस्वी में हुआ था, ठीक है। तो ये शाशो याद, ये शाशो याद नाम के जो है तिब्बत के राजा, ठीक है, तिब्बत के राजा थे ये शाशो याद, इन्होंने जो है इसका निर्माण करवाया था यहाँ पे स्पीति में आकर, ठीक। तो ये बेसिकली कहाँ पे पड़ता है, स्पीति वाला रीजन है, स्पीति में पड़ता है। और जो आपका ढक्कर है और की है ये भी आपका कहाँ पे है, स्पीति में है, right. Next is Kinnaur, Kinnaur का पुह गोम्पा, नामगया, कानम और नाको। नाको बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो ये सारे जो है यहाँ पे कहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको kinnaur में, पुह गोम्पा, नामगया गोम्पा, नाको और कानम, राइट। तो इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट जो हैं वो, वो मैंने आपको बता दिया। की बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नाको बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। एंड बाकी जो है मैंने आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बता ही दी हैं।
तो दोस्तों ये जो है आज का हमारा लेक्चर था जिसमें हमने इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस कर ली हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड आपको चीज़ें ज़रूर याद रखनी है। बाकी जो है नेक्स्ट लेक्चर में हम अगला टॉपिक देखेंगे, फॉर्मेशन ऑफ हिमाचल प्रदेश से स्टार्ट करेंगे कि कैसे फॉर्मेशन हुआ, उसकी हिस्ट्री जो है आज़ादी तक जो है यहाँ पे पूरा जब फुल, फुल स्टेटहुड मिला हमें तो उस तक जो है हम डिस्कशन करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। हम इस वीडियो जो लेक्चर सीरीज़ है उसको कंटिन्यू रखें या नहीं रखें तो ये जो है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, राइट। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।